India versus New Zealand series के पहले टेस्ट मैच के चौथे दिन का खेल समाप्त हो चुका है। मैच के आखिरी दिन न्यूजीलैंड को जीत के लिए 280 रन और बनाने होंगे। वहीं भारतीय टीम को जीतने के लिए न्यूजीलैंड टीम के नौ बल्लेबाजों को आउट करना है। Kanpur के मैदान की धीमी और टर्निंग पिच को ध्यान में रखें तो चौथे दिन का खेल खत्म होने तक दोनों टीमों में से भारतीय टीम बेहद मज़बूत स्थिति में नज़र आ रही है, जिसका श्रेय जाता है श्रेयस अय्यर, वृद्धिमान साहा और भारतीय टीम के निचले क्रम के बल्लेबाजों को। अपना पहला ही मैच खेल रहे श्रेयस अय्यर के लिए तो ये मैच मानो एक सपने के सच होने जैसा रहा है। अय्यर ने इस मैच में वो कर दिखाया है जो आज तक क्रिकेट इतिहास में कोई अन्य भारतीय खिलाड़ी नहीं कर पाया है। अय्यर डेब्यू मैच में शतक और अर्धशतक जड़ने वाले पहले भारतीय बल्लेबाज बन गए हैं। दिन का खेल खत्म होने के बाद अय्यर ने मैच के अपने प्रदर्शन के बारे में कहा, मैं पहले भी ऐसे हालातों में खेल चुका हूँ, हालाँकि भारत के लिए नहीं बल्कि अपनी Ranji team के लिए। मैं रणजी में भी यही करता था। प्लान था कि मैच को सेशन दर सेशन खेलना है और स्कोर को आगे बढ़ाना है। मैं ज़्यादा दूर की नहीं सोच रहा था, बस हर एक गेंद के साथ खेल को आगे बढ़ा रहा था। डेब्यू पर शतक और अर्धशतक जड़ने वाले पहले भारतीय बल्लेबाज बनने पर जब उनसे सवाल किया गया तो उन्होंने कहा, मुझे पता था कि मैं शतक और अर्धशतक जड़ने वाला पहला भारतीय बल्लेबाज हूँ। जब मैं वापस आया तो टीम के साथियों ने मुझे इसके बारे में बताया। हाँ, बाकी टीमों के लिए कई खिलाड़ी ऐसा कर चुके हैं, लेकिन मुझे बताया गया कि भारत के लिए ऐसा करने वाला मैं पहला खिलाड़ी हूँ। ये काफी खुशी की बात है, लेकिन सबसे जरूरी मैच जीतना है। मैच में भारतीय टीम की स्थिति पर अय्यर ने कहा कि उनके हिसाब से भारतीय टीम एक मजबूत स्थिति में है। टीम के पास स्पिन डिपार्टमेंट में वो क्षमता है कि वो यहाँ से इस मैच को जीत सके। अय्यर ने कहा, राहुल सर ने मुझसे कहा था कि मैं जितना ज्यादा हो सके क्रीज पर जमा रहूं। मैंने सोचा था कि लीड को मिलाकर अगर हम 250 के स्कोर को पार कर जाते हैं तो इस पिच पर वो काफी रन होंगे और किस्मत से हमने उससे ज्यादा ही बना लिए। सच कहूं तो पिच पर कुछ खास नहीं हो रहा था। हमें एक मजबूत लक्ष्य खड़ा करना था, यही कोई 275, 280 के आसपास। हमारे पास स्पिन गेंदबाजी की ताकत है, हमें अपने स्पिन गेंदबाजों पर विश्वास जताना होगा और मुझे पता है कि वो निश्चित तौर पर आखिरी दिन न्यूजीलैंड के बल्लेबाजों को दबाव में डाल सकते हैं। चौथे दिन के खेल की बात करें तो भारतीय टीम के लिए शुरुआत बेहद खराब रही। भारत ने 14 रन पर एक विकेट से आगे खेलना शुरू किया, लेकिन शुरुआत में ही इक्यावन रन तक पहुंचते पहुंचते भारत के पांच विकेट गिर गए। हालाँकि इसके बाद अय्यर और अश्विन ने पारी को संभाला। अय्यर ने पैंसठ और अश्विन ने बत्तीस रनों की पारी खेली। इसके बाद अश्विन आउट हुए तो विकेटकीपर बल्लेबाज रिद्धिमान साहा ने पहले अय्यर के साथ और फिर अक्षर पटेल के साथ मैच भारत की तरफ मोड़ दिया। पारी घोषित करने से पहले साहा ने नाबाद इकसठ और अक्षर ने नाबाद 28 रन बनाए। इस वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो के लिए स्क्रिप्टिंग की है प्रवीण ने। मैं हूं गरिमा। स्पोर्ट्स से जुड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए Lallantop स्पोर्ट्स। और अगर अभी तक आपने हमारे इस नए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन बिल्कुल दबाइएगा। शुक्रिया।